जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy पर। दोस्तों, जब से SSC GD का पेपर शुरू हुआ, आप सभी को पता है 10 जनवरी से पेपर शुरू हो गया। आज लगभग 22 तारीख हो गई, काफ़ी पेपर हो गए, काफ़ी बच्चों के, कुछ बच्चों के आने वाले दिनों में पेपर हो रहे हैं। जिन बच्चों के पेपर हो गए हैं उनके साथ में ये क्यूरियोसिटी अब ज़्यादा हो गई है कि सर cut-off कितनी जाएगी, क्योंकि आप सबको पता है इस बार पेपर का जो पैटर्न है वो चेंज है, यानी 80 क्वेश्चन और 60 मिनट का समय। आप सभी को मैं एक चीज बता देता हूं, इससे पहले एक बहुत बड़ा भ्रम था, वो भ्रम अब दूर हो गया है। क्या भ्रम था? क्योंकि SSC GD 2021 वाली जो भर्ती थी, आप सभी को पता, तब तक एसएससी का जो फॉर्मेट था 100 क्वेश्चन वाला, उस समय यह था कि 100 क्वेश्चन है और लगभग 90 मिनट का समय दिया जाता था, यानी डेढ़ घंटे का। तो उस औसत में क्वेश्चन 20 कम किए गए, मिनट 30 कम कर दिए गए। तो सबका मानना यह था कि समय इस बार नहीं मिलेगा बच्चों को, तो cut-off कम जाएगी, यानी समय की प्रॉब्लम के कारण cut-off कम जाएगी। लेकिन अगर मैं उस आधार पर बता रहा हूं, ध्यान रखिए, cut-off किसी कोई जो आधार है इसका, वो आधार है जो बच्चे एकेडमी के लगभग, अभी तक मेरी एकेडमी के लगभग 50 बच्चों का पेपर हो गया है, तो उन बच्चों का जो रिव्यू है 50 बच्चों का, उनमें से जो जो बच्चे यहाँ आ गए, कुछ फोन के माध्यम से जिनसे बात हुई है, उस आधार पर बता रहा हूं कि 50 बच्चों में से मात्र 4 या 5 बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने ये बोला है कि सर हमको थोड़ा सा समय की प्रॉब्लम हुई है। बाकी जो ज्यादातर बच्चे, लगभग 45 बच्चे हैं, उनका समय की कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है, उन्होंने पेपर को आराम से अटेंड किया है, बिल्कुल 1% भी उनको प्रॉब्लम नहीं हुई है, क्योंकि पेपर का लेवल ही इतना आसान है कि 60 मिनट में ये 80 क्वेश्चन आराम से कर पा रहा हर कोई बच्चा जो मेहनत कर रहा है कुछ दिन से। ऐसे नहीं कि जिसने पढ़ाई नहीं की हो वो कर दे, वो उसके लिए तो पॉसिबल नहीं है। तो कहने का मतलब जो हम cut-off कम मान रहे थे, या आपका मानना था कि सर cut-off इस बार तो कम जाएगी क्योंकि इस बार तो समय कम है, पेपर हार्ड हो गया है, माइनस मार्किंग भी है, तो मैं बोल दूं वो रीजन कहीं पे भी आसपास में नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि सही समय में पेपर आराम से तसल्ली से अटेंड हो रहा है, क्योंकि पेपर का जो लेवल है वो बहुत ही आसान कर दिया गया है, इसलिए आपको नंबर ज्यादा से ज्यादा लाने की कोशिश करनी पड़ेगी, इसमें कोई संदेह नहीं है, और आपको ये कोशिश करना ही करना है क्योंकि पेपर का लेवल बहुत ही आसान है। अब आप बोलोगे सर आसान कैसे है, क्वेश्चन तो वैसे के वैसे आ रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। पिछली बार आपने देखा होगा, आप जितने भी रिव्यू अगर सुनना चाहो तो 2021 के रिव्यू सुन लीजिए किसी भी चैनल पर, जो भी बच्चा एग्जाम सेंटर से बाहर निकल रहा था उसका एक ही बात बोलना था कि सर मैथ के क्वेश्चन बहुत बड़े बड़े आ रहे हैं, जिनमें बहुत ज्यादा समय लग जा रहा है, इसलिए पूरा पेपर अटेंड नहीं कर पा रहे हैं। हर एक बच्चे के मुंह से यही निकलता था, क्योंकि पिछली बार मैंने भी काफी बच्चों का रिव्यू लिया था, देखा था, अकेडमी से जो बच्चे देखे गए उनसे भी पूछा था, हर बच्चे ने आके यही बोला कि जो क्वेश्चन की जो लेंथ है वो बहुत बड़ी है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ है। क्वेश्चन बहुत शॉर्ट आ रहे हैं, फॉर्मूले बेसिस क्वेश्चन आ रहे हैं, शॉर्ट ट्रिक से हो जाने वाले क्वेश्चन आ रहे हैं। क्वेश्चन का लेवल बहुत आसान है, इसलिए आराम से 60 मिनट में हर कोई बच्चा जिसने तैयारी की है थोड़ी बहुत भी, वो 80 क्वेश्चन आराम से देख पा रहा है और क्वेश्चन अटेंड भी कर पा रहा है। तो अब क्या अनुमान लगता है कि सर cut-off कितनी जा सकती है? देखिए 2021 वाली वैकेंसी की अगर हम तुलना करें या इससे पहले वाली वैकेंसियों की भी तुलना करें तो 2021 में लगभग पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर पोस्ट की वैकेंसी थी, जो कि इस बार कितनी हो गई है लाडलो? पैंतालीस हजार पोस्ट की। 2023 वाली कितनी हो गई है? पैंतालीस हजार पोस्ट की। यानी पोस्टों में काफी फर्क है, पोस्टों में काफी फर्क है। पिछली बार से इस बार वैकेंसी बढ़ी है और फॉर्म बहुत कम भरे गए हैं। पिछली बार लगभग छिहत्तर लाख के आसपास फॉर्म भरे गए थे, इस बार आपको पता है अंतिम आंकड़े के अनुसार तिरपन से साठ लाख के बीच में फॉर्म भरे गए हैं। यानी तिरपन लाख ही आया था, लेकिन साठ लाख हम मान सकते हैं। ओवरऑल के आगे भी कुछ बच्चों ने फॉर्म भरने के बाद पेमेंट नहीं किया था तो उनका अगले चार दिन में हो गया था और वो मान लेते हैं। तो फॉर्म भी इस बार कम भरे गए हैं, पोस्ट ऑफ वैकेंसी ज्यादा है, पेपर भी पिछली की बार तुलना में पेपर समय का कोई अंतराल नहीं है, लेकिन पेपर का तो अंतराल है ही ना भाई। पिछली बार की तुलना में एक आपने एक चीज और ऑब्जर्व की कि मैं आपको एक आंकड़ा बताता हूं कि इस बार जो अनुपस्थिति है वो बहुत ज्यादा है। आप जो भी बच्चे पेपर देके आए हैं वो मेरी इस बात से सहमत होंगे कि आप जो भी एकेडमी से बच्चा आ रहा है उनसे मैं एक चीज पूछ रहा हूं तो वो सब बोल रहे हैं कि सर काफी बेंचें खाली रह रही है, क्योंकि कुछ बच्चे जिन्होंने फॉर्म भर दिया था उनका कोई इंटरेस्ट नहीं था SSC GD में, कुछ ऐसे जिनकी सीजीएल की तैयारी कर रहे थे उन्होंने फॉर्म भर दिया, लेकिन अब सीजीएल की वैकेंसी अच्छी आ गई तो उनमें लगे हुए हैं, तो वो बच्चे अब SSC GD की तरफ नहीं आ रहे हैं। तो कहने और प्लस एक चीज और कि कम वैकेंसी कम समय देने के कारण भी बहुत सारे बच्चे डर के तैयारी नहीं की, इस वजह से भी उन्होंने फॉर्म तो भर दिया लेकिन पेपर देने में वो रुचि नहीं दिखा रहे हैं, तो ये भी एक रीजन है। अब इसके आधार पर हम देखें कि cut-off कितनी जाएगी, तो मैं आपको ये बता सकता हूं कि 2021 में जो आपके राज्य से जो भी आपके cut-off के आंकड़े रहे हैं, यानी 2021 में आपके राज्य की जो भी cut-off के आंकड़े रहे हैं, प्रतिशत के आधार पर ध्यान रखना, किस आधार पे? प्रतिशत के, क्योंकि पिछली बार और पिछली बार क्या था, एक क्वेश्चन एक नंबर का और सौ क्वेश्चन सौ नंबर के थे। इस बार एक क्वेश्चन दो नंबर का और अस्सी क्वेश्चन एक सौ साठ नंबर के हैं। तो नंबर के हिसाब से नहीं, प्रतिशत के हिसाब से अगर हम बात करें तो पिछली बार इस बार में जो मेरिट रहेगी आंकड़े, मैं ये चीज बता सकता हूं आपको कि cut-off उससे ऊपर नहीं जाएगी। जो पिछली बार आपके स्टेट की cut-off है प्रतिशत के आधार पर, अगर मान लीजिए पिछली बार आपकी सत्तर परसेंट cut-off गई है, आपके राज्य की पैंसठ परसेंट गई है, पचास परसेंट, इस बार उससे ऊपर नहीं जाएगी, ये गारंटी है मेरी, क्योंकि पोस्ट ऑफ वैकेंसी डबल के आसपास है, फॉर्म कम भरे गए हैं, अनुपस्थिति इस बार दर ज्यादा है, पेपर में समय कम मिला है, लेकिन समय की वजह से हम cut-off को डिक्लेयर नहीं कर सकते क्योंकि समय सभी के लिए सफिशिएंट हो रहा है। लेकिन पढ़ने का टाइम है, वो टाइम ऑफ पीरियड जो स्टडी का है वो बहुत कम मिला है। इस वजह से ये क्लियर है, ये मान के चलिए कि अगर आपने अपने राज्य की पिछली cut-off को अगर फाइट किया है तो ये मान के चलिए कि आपको इस बार सिलेक्शन लेने से कोई रोक नहीं सकता। ठीक है, तो आपको अभी से रनिंग की तैयारी कर देनी चाहिए। ये विशेष सूचना आप सभी के लिए। जो बच्चे अब पेपर देने जाएंगे वो भी इस बात का ध्यान रखें कि cut-off के आंकड़े ज्यादा ऊपर नहीं जाएंगे। चाहे आप कुछ भी कर लो, कितना भी कोशिश कर लो कि आपको लगता है कि नहीं सर इस बार पेपर बहुत ही आ रहा है, आसान ही आता है SSC GD का पेपर हमेशा। पिछला भी इतना हार्ड नहीं था, पिछली बार सिर्फ ये था कि समय ज्यादा था तो मैथ के लेंथी क्वेश्चन थे, लेकिन जिन बच्चों को आता था उन्होंने पिछली बार भी मैथ की है। यानी पेपर का लेवल बहुत आसान रहता है, सेम पेपर का पैटर्न रहा है, थोड़ा क्वेश्चन की शॉर्ट फॉर्म दी गई है मैथ में, बाकी सेम रहा। तो कुल मिलाकर बात यह है कि आपके राज्य की जो पिछली cut-off है लाड लो, उसको अंडरलाइन कर लीजिए कि मुझे अपने राज्य की पिछली जो cut-off है उससे नंबर एक भी ऊपर लाऊं, लेकिन नंबर ऊपर लाने की कोशिश करना है। अब आप बोलोगे सर अगर एक दो नंबर कम आ गए तो, तो भी कोई घबराने की बात नहीं है, कम जाने के चांस है, ऊपर जाने के चांस कम है, ये ध्यान रखना। आपकी 2021 वाली जो मेरिट गई थी, cut-off गई थी फाइनल, उससे ऊपर जाने के चांसेस बहुत कम है, नीचे आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। इसलिए आप तैयारी शुरू कर दीजिए रनिंग की। और जिन बच्चों का भी पेपर है वो इस बात को पूरा ध्यान में रखना है लाडलो, समझे? ठीक है लाडलो, जय हिंद, जय भारत।